Guys, welcome back to my YouTube channel study with anjali. आज का हमारा टॉपिक है the solitary reaper. आज हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे, तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। The solitary reaper is a poem by the English poet William Wordsworth. जो Solitary Reaper जो है एक पोएम है जो कि English poet William Wordsworth ji के द्वारा लिखा गया है। The poem was inspired by the poet's trip to Scotland in 1803 with his sister Dorothy Wordsworth. ये जो पोएम है वो इंस्पायर्ड है पोएट और उनकी सिस्टर डोरोथी, जब वो स्कॉटलैंड के ट्रिप पे गए थे 1803 में, तब ये पोएम उसी दौरान पोएट ने लिखे थे। It was first published in 1807 और ये जो पहली बार पब्लिश हुआ था ये पोएम 1807 में पब्लिश हुआ था। In the poem the the speaker tries and fails to describe the song he heard a young woman singing a as she cuts grain in a Scottish field. इस पोएम में जो पोएट है वो कोशिश कर रहे हैं और वो नाकाम भी हो रहे हैं और कोशिश भी कर रहे हैं कि जो वो गाना सुने हैं एक स्कॉटिश फील्ड में जो अपना ग्रेन काटते हुए एक लड़की जो है गाना भी गा रही है साथ में, तो उस गाना को पोएट ने जब सुना तो वो सुनने के बाद तो वो कोशिश करे कि आखिर ये जो सॉन्ग है वो गा किसके लिए रही है, किस चीज़ का है, ये टॉपिक समझने की कोशिश कर रहे हैं इस पोएम में। The poet does not understand the song. जो पोएट है वो सॉन्ग को नहीं समझ पा रहे हैं। And he can not tell what it was about, और वो नहीं बता सकते कि वो किसके बारे में गा रही है और किसके बारे में है। Nor can he find the language to describe its beauty, और कोई भी वो फाइंड नहीं कर सकते हैं कि उसका लैंग्वेज जो है क्या है। This is a ballad, ये एक टाइप का बैलेड है। This poem have 32 lines, और इस पोएम का 32 लाइन है। डिवाइडेड इनटू 4 ऑक्टेव्स, जो कि 4 ऑक्टेव्स में डिवाइडेड है। 8 लाइन्स स्टेंजा, और हर एक स्टेंजा में एट एट लाइन्स हैं। ठीक है, तो चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब थोड़ा सा हम पोएट के बारे में जान लेंगे कि पोएट का क्या कहानी है, क्या बायोग्राफी है। चलिए, और बैकग्राउंड म्यूजिक के लिए हम माफ़ी चाहेंगे दोस्तों, आप लोग आज मैनेज कर लीजिएगा please. About poet, William Wordsworth was born on 7 April 1770 and dies on 23 April 1850. William Wordsworth का जन्म 7 अप्रैल 1770 में हुआ था और उनका मृत्यु 23 अप्रैल 1850 में हुआ था। He was an English romantic poet. वो एक इंग्लिश रोमांटिक पोएट थे who with Samuel Taylor Coleridge helped to launch the Romantic Age in English literature with their joint publication Lyrical Ballads 1798. और उन्होंने Samuel Taylor S T Coleridge के साथ मिलकर उन्होंने एक जॉइंट पब्लिकेशन लॉन्च किया था जिसका नाम लिरिकल बैलेड्स था 1798 में। ठीक है, तो अब हम लोग कुछ इनके फेमस वर्क जो इनके द्वारा लिखे गए हैं आज हम उसके बारे में थोड़ा सा डिटेल में देख लेते हैं। Major works, his major works Lyrical Ballads, we are seven, lines written in early spring, the tables turn, I travelled among unknown man, ये सारे कुछ फेमस वर्क है जो इनके द्वारा लिखे गए हैं। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं।
अब हम थोड़ा सा थीम के बारे में देख लेते हैं कि थीम क्या है इस पोएम का। Themes: nature and the poet, the limits of poetry, arts and communication, the power of music, memory. ये सारे कुछ मेन थीम है जो पोएट के द्वारा इस पोएम में इस्तेमाल किए गए हैं। चलिए अब हम समरी एनालिसिस के ऊपर डिस्कस करेंगे। हर एक स्टेंजा में हम लोग डिटेल में देखेंगे। पहले हम फर्स्ट स्टेंजा के बारे में देखेंगे, फिर सेकंड के बारे में देखेंगे, फिर थर्ड के बारे में, फोर्थ के बारे में, फिर यहाँ पे समाप्त हो जाएगी मेरा वीडियो। तो चलिए हम लोग फर्स्ट स्टेंजा पर मूव करते हैं। हम लोग फर्स्ट स्टेंजा पर बात करते हैं। In the first stanza of the solitary reaper, Wordsworth describes how the reaper was singing all alone. First stanza में जो पोएट है वो इस चीज़ को डिस्क्राइब कर रहे हैं कि जो रीपर है वो किस तरीके से अपना गाना खुद ही गा रही है, वो भी अकेले। During one of his journey in the countryside Scotland, he saw a Highland girl working in the field all alone. और स्कॉटलैंड के फील्ड में वो जब घूमने जाते हैं ना स्कॉटलैंड, तो वहाँ पे उनको एक लड़की दिखाई देती है, एक हाईलैंड, यानी हाईलैंड मतलब पहाड़ी लड़की दिखाई देती है जो कि सॉलिटरी है। सॉलिटरी मतलब अकेला, अकेला जो है वो काम कर रही है उस स्कॉटलैंड के फील्ड में और गाना गा रही है साथ में। She had no one to help her out in the field, और उसके साथ कोई भी नहीं है उसकी हेल्प करने के लिए, तो वो अकेले ही गाना भी गा रही है, साथ में काम भी कर रही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। <clears throat> So she was to herself, she was singing without knowing that someone was listening to her song. और ये जो, अ, हाईलैंड गर्ल है वो बिना ये जाने कि उसका कोई गाना सुन भी रहा है, वो अपने गाने में मस्त है, वो गाना गा रही है बिना ये जाने कि कोई उसका गाना भी सुन रहा है, जो कि कौन है, हमारे पोएट हैं। The poet does not want to disturb her solitude, so request the passerbys to without disturbing her. जो पोएट है वो नहीं चाहते कि जो ये गाना गा रही है उसको कोई डिस्टर्ब करे, इसलिए वो सभी से रिक्वेस्ट करते हैं कि प्लीज़ इसको डिस्टर्ब मत करो, ये अपने काम में बिजी है और जो गाना गा रही है उसको गाने दो। She was immersed in her work of cutting and binding while singing a melancholy song. वो जो गर्ल है, वो रीपर जो है, वो अपने गाना गाने में मस्त है, मतलब इंगेज है, पूरा बिजी है, और फसल को काटने में भी और उसको बांध कर समेटने में भी, और मेलनकली सॉन्ग गा रही है, मतलब दुख भरा गीत गा रही है, पोएट को ऐसा लग रहा है। For the poet he is so struck by the sad beauty of her song that the whole valley seems to overflow with its sound. अब जो वो लड़की जो गाना गा रही है उसकी आवाज़ से वह जो घाटी है वहाँ का, स्कॉटलैंड के फील्ड के पास जो घाटी है वो पूरी तरीके से भर चुकी है, मतलब ओवरफ्लो हो चुका है और उसका आवाज़ पूरी तरीके से पूरा घाटी में गूंज रहा है। तो फर्स्ट स्टेंजा में पोएट इतना ही बोलते हैं। अब हम लोग आगे की तरफ बढ़ते हैं स्टेंजा की तरफ।
In the second stanza of Solitary Reaper, the poet compares the young woman song with the nightingale and the cuckoo, the most celebrated birds by the writers and the poets for the sweetness of voice. अब सेकेंड स्टेंजा में जो पोएट हैं वो अपने Solitary Reaper को कंपेयर कर रहे हैं, जो यंग वुमेन है ना उसको कंपेयर कर रहे हैं, उसके गाने को कंपेयर कर रहे हैं नाइटेंगल और कुकू बर्ड से। और नाइटेंगल और कुकू बर्ड एक तरह का बर्ड होता है जो काफ़ी ज़्यादा मधुर आवाज़ में गाना गाता है। तो उनकी वॉइस का कंपैरिजन किससे हो रहा है, ये दोनों बर्ड से। But here he complains that neither nightingale nor the, अब आगे जो पोएट है वो कंप्लेन कर रहे हैं कि ना ही नाइटेंगल और आगे चलते हैं cuckoo sang a song that is as sweet as hers. मतलब आगे जो है पोएट कंपेयर कर रहे हैं पहले कि नाइटेंगल और कुकू के बर्ड के सॉन्ग से, और फिर उसके बाद वो बोल रहे हैं इस चीज़ का कंप्लेन भी कर रहे हैं कि ना ही नाइटेंगल और ना ही कुकू बर्ड कोई भी इसके जो रीपर है उसका गाने से मैच नहीं कर सकता है। मतलब कि कुकू और नाइटेंगल का जो वॉइस है वो कम है उस रीपर के सामने। He say that no nightingale has sung the song so soothing like the, uh, that for the weary travelers, for the song of the girl has stopped him from going about his business. He is utterly in, enchanted, enchanted that he said that her voice is so thrilling and penetrable like that of the cuckoo birds which sing to break the silence into the Hebrides Iceland. अब यहाँ पे जो पोएट है वो बोल रहे हैं कि कुकू की जो आवाज़ है वो पूरे सी को पार कर कर, मतलब पूरे समुद्र को पार करके वो हेब्रिड्स के आइसलैंड तक भी पहुँच जाती, लेकिन मगर, मगर इसकी जो आवाज़ है उस Solitary Reaper की आवाज़ के सामने कुछ भी नहीं है, इस कुकू का आवाज़ भी फैल है। मतलब सेकेंड स्टेंजा में कहना है उनका कि जो कुकू और नाइटेंगल है उसके सामने कुछ नहीं, उसकी वॉइस के सामने कुछ नहीं है, बस सिंपल। अब हम लोग थर्ड स्टेंजा की तरफ मूव करते हैं guys. In the third stanza of The Solitary Reaper, the poet depicts his plight over not understanding the theme or language of the poem. Third stanza में जो पोएट हैं, इस पोएम जो Solitary Reaper के जो पोएट हैं वो नहीं समझ पा रहे हैं उस रीपर का लैंग्वेज और उसका थीम, कि उसका पोएम का थीम क्या है। वो जो लड़की गाना गा रही थी ना, तो यहाँ पे पोएट नहीं समझ पा रहे कि उसका लैंग्वेज और थीम है क्या इस पोएम का। चलिए आगे बढ़ते हैं। The poet could not understand the local Scottish dialect in which the reaper was singing. यहाँ पे जो पोएट है वो समझ नहीं पा रहे हैं वो स्कॉटिश रीपर का गाना और उसका लैंग्वेज भी नहीं समझ पा रहे जो कि वो गा रही है। So tries to imagine what he song might be about. तो इसलिए वो कोशिश कर रहे हैं जानने की कि आखिर वो गा क्या रही है। Given that it is a plaintive number and a melancholy strain as given in the line 6. She speculates that her song might be about some past sorrow, pain or loss of old unhappy things or battle fought long away.
अब वो इस चीज़ का अनुमान लगाने का कोशिश कर रहे हैं कि आखिर वो गा क्या रही है। अब उनको लग रहा है ना कि वो अब प्लांट प्लेंटिव गाना गा रही है, यानी दर्दनाक गाना गा रही है, कुछ पुराने दुख भरी घटनाओं को याद करते हुए गा रही है और कुछ लड़ाइयाँ जो पहले हो चुकी है उस सबको याद करके वो शायद गा रही है, ऐसा पोइट कर रहे हैं इस पोएम में। और perhaps he say it is a humbler simpler song about some present sorrow pain और loss a matter of today. और पोएट आगे कह रहे हैं कि हो सकता है शायद ये अभी का जो प्रेजेंट में जो दुख होता है, ज़िंदगी में जो दुख है, वो सब प्रॉब्लम से रिलेटेड कुछ गाना गा रही है। He further wonder if that is about something that has happened in the past और something that was reoccurred now. या फिर हो सकता है कि पहले जो चीज़ हो चुका है उसके साथ उससे रिलेटेड वो गाना गा रही है, या फिर आगे जो फिर से होने वाला है उससे रिलेटेड वो गाना गा रही है, इस पोएम में पोएट कहते हैं। ठीक है, तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं फोर्थ स्टेंजा की तरफ। चलिए अब हम लोग फोर्थ स्टेंजा की तरफ बढ़ते हैं। In the fourth stanza the poet decides not to probe further into the theme. He comes to the conclusion that whatever may be the theme of her poem it is not going to end. अब वो बोल रहे हैं कि हम वो ऐसा गा रही है मानो कि उसके गाने का कोई अंत ही नहीं है, जो भी उसका है गाना जो कि उनको समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन वो ऐसा गा रही है कि उसको लग रहा है कि इसका कोई एंड ही नहीं है। Not only her song but also her suffering sound like a never ending. और उसका साउंड साउंड भी है ऐसा लग रहा है कि उसका नेवर एंडिंग होगा। He stay there motionless and listen to her song quite some times. जब वो उसका गाना सुनते हैं पोएट, तब वो चुपचाप बिना हिले डुले उसका गाना को सुनते हैं कुछ टाइम के लिए। Even when he left and mounted up the hill he could still hear her voice coming amongst the produce she was cutting and binding. जैसे ही पोएट उस पहाड़ पर चहकते हैं और चहकने के बाद वो गाना को अपने दिल में पोएट उसको लेके जाते हैं। जो पोएट है अब क्या होता है कुछ टाइम के लिए उसका गाना तो सुनते हैं रुके, लेकिन फिर उस उनको पहाड़ भी चढ़ना रहता है तो आगे जाके पहाड़ चढ़ते हैं, लेकिन वो गाना तब भी उनके दिल में मौजूद रहता है, जबकि उनको गाना वो सुनाई नहीं दे रहा, वो तो बहुत पहले ही गा रही थी ना, लेकिन वो गाना अब भी उनके दिल में एक गहरा छाप छोड़ रहा है, तो मतलब उनको बहुत प्रभावित करता है ये गाना। She was cut sorry thought the poet left the that place the song remained in his heart long after he hear that song. और उस जगह को वहाँ से छोड़कर वो चले जाते हैं माउंटेन एरिया पर, वहाँ पे भी उनको गाना उनके दिल में छपा रहता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि पोएट जो है इस गाने से बहुत ज़्यादा प्रभावित हुए हैं और इनके लाइफ में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल निभाया है उन लड़की का गाना। तो यहीं पे समरी समाप्त हुई दोस्तों। I hope you video like this. Thank you for video watching. और अगर इसका पीडीएफ नोट चाहिए तो मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, आप जाके वहाँ से ले सकते हैं, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you.